हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Tanvi ki rasoi में। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ goitha की रेसिपी, जिसे बनाना भी बहुत ही आसान है और ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसे अलग-अलग जगह अलग-अलग नामों से जाना जाता है। हमारे यहाँ इसे फरा भी बोलते हैं और goitha भी बोलते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है तीन कटोरी उड़द की दाल, ये छिलके वाली दाल है, और एक कटोरी चने की दाल। इसी कटोरी से तीन कटोरी उड़द की दाल, एक कटोरी चने की दाल लिया है मैंने, और दो कटोरी चावल ले लिया है। ये नॉर्मल चावल है जिसे हम डेली खाने में यूज़ करते हैं। तो अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से धो करके कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए भिगा देंगे, या फिर आप इसे ओवरनाइट सोक करके भी रख सकते हो। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो इसे भीगे हुए लगभग सात घंटे हो चुके हैं और ये बहुत ही अच्छे से फूल चुके हैं। दाल को फूलने के बाद अब हम इसको लगभग दो तीन बार अच्छे से रगड़ करके धो लेंगे ताकि इनका सारा छिलका निकल जाए। और चावल को भी धो करके हम करीब दस से पंद्रह मिनट के लिए हवा में ऐसे ही डाल देंगे ताकि चावल हल्के से सूख जाएं। और तब तक हम दाल को भी अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर चावल को हम हवा में डाल देते हैं सूखने के लिए हल्का सा, और दाल को अच्छे से पीस लेंगे। थोड़ा-थोड़ा हम करके सिलबट्टे पे पीसेंगे इसे। आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हो, लेकिन मिक्सी में होता क्या है ना, कभी-कभी गीला हो जाता है, तो हम इसको सिलबट्टे पे ही पीस रहे हैं। अगर आप इसे मिक्सी में पीस रहे हैं तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके पीसें, एक दो चम्मच पानी डाल लें, इसके बाद अच्छे से पीस लें। तो यहाँ पर इसी तरीके से हम उड़द की दाल को बढ़िया से पीस लेंगे। और अगर आप छिलके वाली दाल नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो मार्केट में धुली वाली उड़द की दाल आती है, आप उससे भी बना सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो सारी ही दाल को मैंने पीस लिया है। इसी तरह से आपको भी सारी दाल पीस लेना है और पीसने के बाद अब हम मसाले को भी पीसेंगे। तो यहाँ पर ले लिया मैंने सात से आठ हरी मिर्च और लहसुन और अदरक, और अब हम इसमें डालेंगे हींग। तो हींग आप ज़रूर डालिएगा, हींग का फ्लेवर भी अच्छा होता है और डाइजेशन के लिए भी हींग बहुत ही अच्छा होता है। तो हींग डालने के बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा ज़ीरा, लगभग आधा चम्मच से ज़्यादा ही हम इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे। और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी काली मिर्च। तो काली मिर्च बहुत ज़्यादा नहीं, करीब दस से पंद्रह काली मिर्च डालें। और इसके बाद हम इस मसाले को अच्छे से पीस लेंगे। बढ़िया से हमें मसाले को पीस लेना है। और अगर आप चाहें तो इसमें और भी गरम मसाले ऐड कर सकते हो, लेकिन मैंने थोड़ा सा ही गरम मसाला डाला है। और डाल करके इसको बढ़िया से पीस लेंगे। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, इन सबको बढ़िया से पीस लिया है मैंने। पीसने के बाद हम इसको अलग प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरह से सारे ही मसाले को हमें प्लेट में निकाल लेना है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो मसाले को पीस कर मैंने अलग प्लेट में निकाल लिया है। और यहाँ पर जो चावल हमने धूप में डाला था सूखने के लिए दस से पंद्रह मिनट, उसको मैंने अच्छे से पीस लिया है। पीसने के बाद हम इसको अच्छे से छान लेंगे ताकि इसमें जो भी चावल के बड़े टुकड़े हों वो निकल जाएं। अच्छे से हम इसको चाल लेंगे और चालने के बाद हम गेहूं के आटे को भी चाल लेंगे। हम इसमें आधा चावल का आटा और आधा गेहूं यूज़ कर रहे हैं, यानी कि दोनों की क्वांटिटी बराबर है, चावल के आटे का और गेहूं के आटे की क्वांटिटी बराबर बराबर मात्रा में। अच्छे से आटे को भी हम चाल लेंगे और बस चालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर दिया है। चावल का आटा, गेहूं का आटा अच्छे से आपस में मिक्स हो गया है और नमक भी अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका मीडियम सॉफ्ट आटा लगाएंगे, यानी कि ज़्यादा टाइट भी नहीं, ज़्यादा हार्ड भी नहीं। अच्छे से हम इसको गूँथ लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हो आटे को मैंने बहुत ही अच्छे से गूँथ लिया है। और अब हम इसको ढक करके करीब पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। इस तरीके से हम इसको ढक देंगे। और अब यहाँ पर हम मसाले को भी देख लेते हैं। अभी आप देख सकते हो ये मैंने ले लिया है उड़द की दाल जो हमने पीस करके रखा था। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे जो हमने पीस करके रखा हुआ है। तो मसालों में सबसे पहले हम इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और जीरा, काली मिर्च, इन सबको पीसा था ना, उसको हम डाल देंगे। इससे हमारा जो मसाला है बहुत ही बढ़िया बनेगा। और इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर और बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी, कलर के लिए है ये। और अब हम इसमें डालेंगे रेगुलर सब्ज़ी मसाला। ये है रेगुलर सब्ज़ी मसाला जो हम डेली सब्ज़ी में यूज़ करते हैं, ये वही है। और बस इन सबको डालने के बाद अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। दाल के साथ मसाले को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं सारे मसाले दाल में बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो दाल को मसालों के साथ बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिया है। और मिक्स करने के बाद हम इसको साइड में ढक करके रख देंगे। तब तक मैंने चूल्हे में आग भी जला दिया है, क्योंकि आज हम इसे बनाने वाले हैं चूल्हे पे। तो यहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है मैंने, उसमें डाल दिया है एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तेल को हम अंदर तक बढ़िया से लगाएंगे ताकि बढ़िया से तेल किनारे किनारे अच्छे से लग जाए। इस तरह से अच्छे से लगा देंगे सभी किनारों पे। और इसके बाद मैं इसमें डालूंगी पानी। तो यहाँ पर इसमें हम डालेंगे लगभग डेढ़ लीटर के करीब पानी। और पानी डाल करके हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर कलर के लिए पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर हल्दी अच्छे से मिक्स हो गया है पानी के साथ। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप हिसाब से डालिएगा क्योंकि आटे में भी नमक डाला गया है। तो यहाँ पर नमक डालने के बाद अब हम इसको ढक करके चूल्हे पे रख देंगे उबलने के लिए, ताकि इसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चूल्हे पे मैंने इसको चढ़ा दिया है। और अब हम इसमें उबाल आने का वेट करेंगे। जब से ये उबल रहे हैं तब से हम गोइठा भी तैयार कर लेते हैं। तो अब हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं, तब तक हम गोइठा बना लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आटा भी अच्छे से रेस्ट कर चुका है। तो थोड़ा सा हम आटा लेंगे और इसकी हम लोइयाँ बनाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो थोड़ा सा आटा ले लिया मैंने। और अब हम इसमें छोटी छोटी लोइयाँ बनाएंगे। जितनी बड़ी पूड़ी के लिए लोई लेते हैं ना, बस उतना ही लेना है। और इसी तरह से सारी ही लोइयों को बना करके तैयार कर लेना है।
तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसी तरह से सारी ही लोइयों को मैंने बना करके तैयार कर लिया है और एक एक लोई को इस तरीके से उठाएंगे और अब हम इसे आटे में लपेटेंगे बढ़िया से। इसके बाद हम इसको बढ़िया से बेल लेंगे और इसे हमें ज़्यादा पतला नहीं बेलना है और ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसी तरह से सारे ही हम बना करके तैयार कर लेते हैं, बिल्कुल पूड़ियों के जैसा और पूड़ी से हल्का ये मोटा है। तो इसी तरह से सारे बना लेंगे और इसके बाद यहाँ पर मैंने दाल भी ले लिया है जिसको हमने पीसा था। इसमें हम दो पार्ट करेंगे, अलग-अलग करेंगे और इसमें हम नमक मिक्स करेंगे। तो जितना बनाना हो एक बार में उतने में ही आप नमक मिक्स करें, वरना ये बिल्कुल गीला हो जाता है। तो अच्छे से नमक डालने के बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गए हैं। और मिक्स करने के बाद मैं इनको रखूँगी साइड में मसाले को और इसके बाद हम एक एक पूड़ियों को उठाएंगे, एक एक पूड़ियों को उठाएंगे और इसके ऊपर हम इस मसाले को रखेंगे। दाल वाला मसाला हम इसके ऊपर रखेंगे और अच्छे से इसको हम इस तरह से दबा देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्के हाथ से। और इसी तरह से सारे ही हम बना करके तैयार कर लेते हैं, जिस तरह से मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ इसी तरह से आपको भी बनाना है। और यकीन मानिए दोस्तों, ये इतने टेस्टी बनते हैं ना, आप एक बार बनाएंगे तो दोबारा इसके दीवाने हो जाएंगे। ये बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं और बिल्कुल कम तेल में बन के तैयार होते हैं। ये देखिए इसी तरह से सारे ही गोइठा को हम बना करके तैयार कर लेते हैं। अभी आप देख सकते हो इसी तरह से सारे ही मैंने बना करके तैयार कर लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हो पानी भी अच्छे से उबलने लग गया है। तो अब हम एक एक करके सारे ही गोईठे को इसमें डाल देते हैं। इस तरह से एक एक करके सारे गोईठे को हमें इसमें डाल देना है। और डालने के बाद हम इसको ढक्कन लगा करके बढ़िया से पकने के लिए छोड़ देंगे। पहले हम सारे गोईठे को इसमें डाल देते हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो एक एक करके सारे ही गोईठे को मैंने इसमें डाल दिया है बटुए में। और ये देखिए इसमें अच्छा खासा उबाल आ रहा है। तो हम इसको ऐसे ही ढक के करीब करीब एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। आप इसको बीच बीच में देखते रहिएगा। तो अब हम इसको ढक करके ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। इनमें जितना भी पानी था सारा पानी सूख गया है। तो अब मैंने इसको नीचे उतार लिया है। इसको पकने में लगभग एक घंटे का समय तो लग ही गया है। और इसको उतारने के बाद हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद हम इस तरीके से एक एक करके सारे ही गोईठे को हम थाली में निकाल लेंगे। तो उम्मीद है दोस्तों कि आज की ये गोइठा की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो अभी आप देख सकते हो सारे ही गोईठे बना करके मैंने तैयार कर लिया है। ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट गोइठा बन करके तैयार हुआ है दोस्तों। एक बार मेरे तरीके से इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे।